पायल मलिक के मुंह से निकला सच, बोली अरमान के पास ना लौटती। पायल मलिक बिग बॉस से बाहर हैं और मीडिया के सवालों के जवाब दे रही हैं। शुभोजीत घोष से बातचीत में पायल बोली कि उन्हें खुशी है कि लोगों ने बिग बॉस में पसंद किया। उन्हें लग रहा है कि बिग बॉस में उन लोगों को बहुत गलत तरीके से दिखाया जा रहा है। साथ ही कहा कि खुश हैं कि बाहर आ चुकी हैं क्योंकि बाहर अब वह संभालेंगी। खुद को स्ट्रांग बनाया। पायल बोली कि आप अपने पार्टनर को चीट कर रहे हैं तो गलत बात है, धोखा देना सही नहीं है। उन्हें लगा कि फाइनेंशियली और इमोशनली उनके पास कोई नहीं है, वह अकेली पड़ गई हैं। बेटा छोटा था, छोटी उम्र में अरमान के पास आ गई थी तो कुछ देखा नहीं था। अरमान के पास जब आई तब अठारह साल की थी। इसी के बाद सारी चीज़ें स्वीकार कर ली और खुद को स्ट्रांग बना लिया। अरमान नहीं स्वीकारते पायल की दूसरी शादी। पायल से सवाल किया गया कि जब ऐसा हुआ था उस वक्त फाइनेंशियली स्ट्रांग होती, फैमिली और दोस्त साथ देते तो अरमान के पास वापस ना जाती। इस पर पायल मलिक बोली, अगर परिवार का सपोर्ट मिल जाता और फाइनेंशियली स्ट्रांग तो शायद इस चीज़ को स्वीकार ना करती, आज अलग हो जाती। पायल ने यह भी कहा कि अगर वह कभी दूसरी शादी करती तो अरमान कभी एक्सेप्ट नहीं कर सकते। पायल बोली कि जिस तरह से चीज़ें सुधारी, अब सब लोग बहुत खुशी से रह रहे हैं। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।